हाँ तो नमस्कार भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study point पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमने क्लास 12 की सब्जेक्ट Agriculture के पशुपालन विज्ञान के चैप्टर 12, जिसका नाम है पशुपालन एवं दुग्ध उत्पादन में पशु प्रबंधन का महत्व, की क्लासें कंटिन्यू कर कर रखी थी, जिसमें हमने पहली क्लास में हमने पढ़ा था प्रबंधन प्रबंधन की परि, परिभाषा, प्रबंधन की क्या परिभाषा है, इसका एक बार हम पहली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। प्रबंधन यह जानने की कला है कि क्या करना है तथा उसे करने का सर्वोत्तम एवं सुलभ तरीका क्या है, तथा यह परिभाषा किसने दी थी, एफ डब्ल्यू टेलर ने। इसके बाद हमने इसके बारे में पढ़ा था कि पशु आहार प्रबंधन, पशु के आहार का प्रबंधन किस प्रकार किया जाता है। इसमें पहला पॉइंट आता है स्थानीय तथा सस्ता चारा। पशु के आहार में स्थानीय तथा सस्ता चारा मिलाना चाहिए। पशु के आहार संबंधी आवश्यकता की पूरी जानकारी रखनी चाहिए। पशु को नियमित रूप से समय पर चारा व पानी उपलब्ध होना चाहिए। आगे आता है हरे चारे की कुट्टी काट कर ही खिलाना चाहिए। पांचवा पॉइंट आता है चारा व दाना स्वयं उगाना चाहिए। छठा पॉइंट है पशुओं को चारा हमेशा नांद में ही खिलाना चाहिए। चौथा आहार संबंधी प्रबंधन है चारे की नांद तथा पानी के बर्तन स्वच्छ रखने चाहिए। और आठवां है सूखा चारा को हमेशा सूखे स्वच्छ स्वच्छ सॉरी स्वच्छ स्थान पर ही संग्रह करना चाहिए। और नौवां पॉइंट है जहाँ तक संभव हो हरा चारा ताज़ा ही खिलाना चाहिए। और दसवां पॉइंट आता है हरे चारे की या मात्रा अधिक होने पर आवश्यकता अनुसार चारे से हे या साइलेज बनाकर संग्रह करना चाहिए। दोस्तों ये रिवीजन इसका इस दोस्तों इस वीडियो को दोस्तों पहली क्लास देखने के लिए तो दोस्तों ये सब बातें हमने पिछली क्लास में पढ़ ली थी, यानी कि पहली क्लास में हमने इन सबको पढ़ लिया था, अभी इसका रिवीजन करवा दिया है। और अगर फुल वीडियो इसका देखना चाहते हो तो इससे पहली क्लास को इससे पहले वॉच करें। जो भाई अभी फर्स्ट वीडियो नहीं देखें वो पहले फर्स्ट वीडियो को देखें। इसका लिंक, पहली क्लास का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उसे जाकर पहले देखें। अब चलते हैं आज की क्लास में। आज का हमारा अगला टॉपिक है पशु आवास प्रबंधन, चैप्टर नंबर बारह Animal Husbandry का चैप्टर नंबर बारह पशुपालन एवं दुग्ध उत्पादन में पशु प्रबंधन का महत्व। इसका आगे आता है पशु आवास प्रबंधन। पहला हमने पशु आहार प्रबंधन के बारे में पढ़ चुके हैं, आज आता है पशु आवास प्रबंधन। पशु के आवास का प्रबंधन किस प्रकार किया जाता है। पहला आता है पशु आवास की लंबाई पूर्व पश्चिम एवं चौड़ाई उत्तर दक्षिण में होनी चाहिए। यानी कि पशु पशु का जो आवास है उसकी लंबाई, यानी कि ये पूर्व पश्चिम उत्तर और दक्षिण, इसकी लंबाई तो पूर्व से पश्चिम होनी चाहिए, ये इसकी लंबाई और इधर से और इधर ये इसकी चौड़ाई होनी चाहिए। किसकी? पशु के आवास की, यानी कि पशु आवास की पूर्व से पश्चिम तो इसकी लंबाई होनी चाहिए और दक्षिण उत्तरी या उत्तर दक्षिण की इसकी चौड़ाई होनी चाहिए, जिससे कि इसके अंदर वायु तथा प्रकाश का आवागमन आसानी से हो सके। दूसरा आता है पशु आवास ऊंचे स्थानों पर होना चाहिए, यानी कि अर्थात जिन स्थान यानी सामान्य स्थानों से ऊंचे स्थानों पर पशु के आवास का होना आवश्यक है, जिससे उसमें पानी या वर्षा का पानी संग्रह नहीं हो सके। तीसरा आता है वायु के आवागमन की समुचित व्यवस्था हो, अर्थात वायु वायु आवागमन की समुचित व्यवस्था हो, यानी कि पशुओं तक वायु आ जा सके। चौथा आता है पशु आवास में पर्याप्त मात्रा में सूर्य का प्रकाश पहुंचना चाहिए। पशुओं को सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है, जिसलिए जिसके लिए पशुओं के लिए पर्याप्त मात्रा में आवास में सूर्य का प्रकाश होना जरूरी है। पांचवा आता है स्वच्छ जल की पर्याप्त व्यवस्था हो, यानी कि पशुओं को पिलाने के लिए स्वच्छ जल की समुचित समुचित या उपयुक्त व्यवस्था होनी चाहिए। अगर स्वच्छ जल नहीं रहेगा तो पशु बीमार होने की आशंका रह सकती है। छठा पॉइंट आता है आवास में पशुओं को पर्याप्त स्थान उपलब्ध हो, यानी कि उनको बैठने के लिए और उनको रहने खाने के लिए पर्याप्त स्थान उपलब्ध होना चाहिए। सातवां पॉइंट आता है आवागमन के लिए अच्छा रास्ता होना चाहिए, अर्थात पशु के आवास में जो साधन या व्हीकल हैं उनके आवागमन और मनुष्य के आवागमन के लिए और पशुओं के आवागमन के लिए भी उपयुक्त रास्ता या अच्छा रास्ता होना चाहिए। आठवां आता है भवन टिकाऊ तथा आकर्षक होना चाहिए, अर्थात मजबूत और आकर्षक होना चाहिए। उसका पशुओं का आवास एक तो मजबूत और आकर्षक, दिखने में आकर्षक होना चाहिए। नौवां पॉइंट आता है बीमार पशुओं को देखभाल एवं चिकित्सा के लिए अलग अलग कक्ष की व्यवस्था होनी चाहिए, अर्थात बीमार पशु जो है उनको देखभाल के लिए और उनकी चिकित्सा के लिए अलग कक्ष की व्यवस्था होनी चाहिए। अगर पशुओं को अलग बीमार पशुओं को स्वस्थ पशुओं से अलग नहीं करेंगे तो उससे कुछ जो स्वस्थ पशु हैं उनको भी बीमार होने की संभावना हो सकती है, इसलिए अलग कक्ष की व्यवस्था होनी चाहिए। दसवां आता है पशु आवास में फर्श तथा नालियाँ आदि पक्की होनी चाहिए, अर्थात पशु के आवास की जो नालियाँ और फर्श है वो पक्का होना चाहिए, अन्यथा वो कच्चे होने की वजह से डैमेज या ख़राब हो सकता है। इसके आगे आता है पशु आवास प्रबंधन के बाद में आता है पशुओं का प्रजनन प्रबंधन। पशुओं के प्रजनन प्रबंधन के बारे में हम बात करें तो इसमें पहला पॉइंट आता है कि कृत्रिम विधि से प्रजनन कराना है, यानी कि अगर हम कृत्रिम विधि से कृत्रिम विधि से अगर गर्भाधान की कृत्रिम विधि से हम प्रजनन कराते हैं तो उत्तम नस्ल के सांड का ही हिमीकृत वीर्य या तरल वीर्य प्रयोग करें, यानी वीर्य का प्रयोग करते समय कृत्रिम विधि में उत्तम नस्ल के सांड का वीर्य प्रयोग में लेने चाहिए। दूसरा आता है प्राकृतिक गर्भाधान विधि से प्रजनन कराते समय, यानी कि प्राकृतिक विधि से गर्भाधान का प्राकृतिक सॉरी प्राकृतिक गर्भाधान विधि से प्रजनन कराते समय ध्यान रखें कि उत्तम नस्ल के स्वस्थ सांड का चयन करें, यानी कि प्राकृतिक विधि से प्रजनन कराते समय उत्तम सांड का चयन करना चाहिए। नेक्स्ट आता है मादा पशु के गर्भित कराने का सर्वोत्तम समय सामान्यतः मद में आने के 12 से 18 घंटे के बीच होता है। नेक्स्ट है चौथा, मादा के गर्भित होने के दो माह पश्चात गर्भ की जांच कराकर पुष्टि कर लेनी चाहिए। नेक्स्ट आता है प्राय गाय, भैंस तथा बकरी उन्नीस से 21 दिन तथा भेड़ 16 से 17 दिन बाद पुनः ऋतुमयी होने के लक्षण प्रकट करती है। छठवां आता है यदि बछिया अथवा पाडी तीन वर्ष की आयु होने तक अथवा 300 किलोग्राम वजन होने तक भी मदकाल के लक्षण प्रकट ना करे तो चिकित्सा जांच कराकर उचित इलाज कराना चाहिए। अर्थात बछिया या पाडी तीन वर्ष की आयु या उसका वजन तीन तीन सौ किलो सॉरी तीन हाँ तीन सौ किलोग्राम वजन होने तक भी मदकाल के लक्षण प्रकट नहीं करे, अर्थात उसका 300 किलोग्राम या तीन क्विंटल तक वजन होने के पश्चात भी वो मदगाल के लक्षण प्रकट नहीं करती है तो उसे उपयुक्त या अच्छे डॉक्टर को या चिकित्सक को दिखाकर उसका इलाज करवाना चाहिए। पशु प्रजनन संबंधी एक अभिलेख भी पशु प्रत्येक पशुपालक को रखना चाहिए, अर्थात पशु के बारे में सभी जानकारियों का अभिलेख एक पशुपालक को रखना चाहिए, जिससे कि आगे हर किसी भी प्रकार की जानकारी वो उससे प्राप्त कर सके। दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में कल की क्लास में हम बात करेंगे पशु स्वास्थ्य प्रबंधन और अन्य प्रबंधन के बारे में हम बात करेंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।